हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, आज हम जानेंगे क्लास नाइन्थ हिंदी क्षितिज के अंतर्गत kabir ki sakhiyan aur shabd का भावार्थ और पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कबीर का जीवन परिचय। तो बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं, यह पाठ जो है क्लास नाइन्थ हिंदी क्षितिज के अंतर्गत काव्य खंड का पहला पाठ है। इसमें जो है kabir ki sakhiyan aur shabd दे रखे हैं, जो कि आप यहाँ से पढ़ सकते हैं और उनका भावार्थ और प्रश्न उत्तर हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले आपके पाठ के अंतर्गत यहाँ पर एक प्रार्थना दी हुई है, जो कि आप याद कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम पढ़ेंगे कबीर का जीवन परिचय। तो आइए जान लेते हैं। कबीर के जन्म और मृत्यु के बारे में अनेक किंवदंतियाँ प्रचलित हैं। कहा जाता है कि सन तेरह सौ अट्ठानबे में काशी में उनका जन्म हुआ और सन पंद्रह सौ अट्ठारह के आसपास मगहर में देहांत हुआ। कबीर ने विधिवत शिक्षा नहीं पाई थी, परंतु सत्संग, पर्यटन और अनुभव से उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया था। भक्तिकालीन निर्गुण संत परंपरा के प्रमुख कवि कबीर की रचनाएँ मुख्यतः कबीर ग्रंथावली में संग्रहित हैं, किंतु कबीर पंथ में उनकी रचनाओं का संग्रह बीजक ही प्रामाणिक माना जाता है। कुछ रचनाएँ गुरु ग्रंथ साहब में भी संकलित हैं। कबीर अत्यंत उदार, निर्भय और सदगृहस्थ संत थे। राम और रहीम की एकता में विश्वास रखने वाले कबीर ने ईश्वर के नाम पर चलने वाले हर तरह के पाखंड, भेदभाव और कर्मकांड का खंडन किया। उन्होंने अपने काव्य में धार्मिक और सामाजिक भेदभाव से मुक्त मनुष्य की कल्पना की। ईश्वर प्रेम, ज्ञान और वैराग्य, गुरु भक्ति, सत्संग और साधु महिमा के साथ आत्मबोध और जगत बोध की अभिव्यक्ति उनके काव्य में हुई है। कबीर की भाषा की सहजता ही उनकी काव्यात्मकता की शक्ति है। जन भाषा के निकट होने के कारण उनकी काव्य भाषा में दार्शनिक चिंतन को सरल ढंग से व्यक्त करने की ताकत है। तो बच्चों, जहाँ तक बात की जाए उनकी साखियों की, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ संकलित साखियों में प्रेम का महत्व, संत के लक्षण, ज्ञान की महिमा, बाह्य आडंबरों का विरोध आदि भावों का उल्लेख हुआ है। पहले शब्द यानी कि पद में बाह्य आडंबरों का विरोध एवं अपने भीतर ही ईश्वर की व्याप्ति का संकेत है तो दूसरे शब्द में ज्ञान की आंधी के रूपक के सहारे ज्ञान के महत्व का वर्णन है। कबीर कहते हैं कि ज्ञान की सहायता से मनुष्य अपनी दुर्बलताओं से मुक्त होता है। तो यही सब कुछ इन साखियों और शब्द में बताया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं, पढ़ते हैं kabir ki sakhiyan और जान लेते हैं उनका अर्थ। तो बच्चों, आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं kabir ki sakhiyan और पहली लाइन यहाँ पर आप देखें, मान सरोवर सुवर जल हंसा के कराही, मुक्ता फल मुक्ता चुगे अब उड़ी अनत न जाही। तो इसका अर्थ होगा कि जिस तरह से मानसरोवर में हंस खेलते हैं और मोती चुगते हैं और वहाँ के सुख को छोड़कर कहीं नहीं जाते हैं, उसी तरह मनुष्य जीवन के मोहजाल में फंस जाता है और हमेशा इसी दुनिया में रहना चाहता है। तो यहाँ पर जो है मनुष्य की बात की गई है कि मनुष्य जीवन में इसी प्रकार से मोहजाल में फंस जाता है। इसके बाद आइए देखते हैं, प्रेमी ढूंढत मैं फिरों, प्रेमी मिले न कोई, प्रेमी को प्रेमी मिले सब विष अमृत होए। यहाँ पर दूसरी साखी में कबीरदास ने कहा है कि प्रेमी ढूंढत मैं फिरों, प्रेमी मिले न कोई, प्रेमी को प्रेमी मिले सब विष अमृत होए। और आगे तीसरी साखी में कहा है कि हस्ती चढ़िए ज्ञान को सहज दुलीचा डारी, स्वान रूप संसार है भूकन दे झक मारी। तो आइए इन दोनों साखियों का अर्थ जान लेते हैं। पहले है प्रेमी ढूंढत मैं फिरूं, तो यहाँ पर इसका अर्थ होगा कि प्रेमी को ढूंढने से भी पाना मुश्किल होता है। यहाँ पर प्रेमी का मतलब ईश्वर से है, जिसे प्रेमी रूपी भक्त सच्चे मन से ढूंढने की कोशिश करता है। एक बार जब एक प्रेमी दूसरे प्रेमी से मिल जाता है तो संसार की सारी कड़वाहट अमृत में बदल जाती है। तो इस प्रकार से पहली जो साखी आपने देखी यहाँ पर प्रेमी ढूंढत मैं फिरों का अर्थ है। इसके बाद है हस्ती चढ़िए ज्ञान को सहज दुलीजा डारी, स्वानी रूप संसार है भूकन दे झक मारी। स्वान का मतलब आप समझते हैं ना, स्वान का मतलब क्या होता है, कुत्ता। तो यहाँ पर जो है कबीरदास जी कहते हैं कि ज्ञान या ज्ञानी अगर हाथी चढ़कर भी आपके पास आता है तो उसके लिए गलीचा बिछाना चाहिए। हाथी चढ़कर आने का मतलब है आपकी पहुंच से दूर होना।
हालांकि ऐसे समय दुनिया के ज़्यादातर लोग ऐसे ही बर्ताव करते हैं, जैसे हाथी के बाजार में चलने से कुत्ते भौंकने लगते हैं। कुत्ते उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकते हैं और सिर्फ अपना समय बर्बाद करते हैं। आप अपना समय बर्बाद मत कीजिए, बल्कि उससे जितना हो सके ज्ञान लेने की कोशिश कीजिए। इसके बाद अगली साखी में कबीरदास जी कहते हैं, पखा पखी के कारणे सब जग रहा भुलान, निरपख होई के हरि भजे सोई संत सुजान। हिंदू मुआ राम कही मुसलमान खुदाई, कहे कबीर सो जीवता जो दुह के निकट न जाए। यहाँ पर कबीरदास जी कहते हैं कि हिंदू मुझे राम कहते हैं और मुसलमान खुदा कहते हैं। सही मायने में वही जीता, यानी कि वही जीवन जीता है जो इन दोनों से परे मुझे ईश्वर समझता है, क्योंकि ईश्वर एक है और विभिन्न धर्मों की परिभाषा व्यर्थ है, यानी कि बेकार है। काबा फिर काशी भया राम ही भया रहीम, मोट चून मैदा भया बैठ कबीरा जीम। ऊंचे कुल का जन्मिया जे करनी ऊंच न होए, सुवरन कलश सुरा भरा साधु निंदा सोए। यहाँ पर कबीरदास जी कहते हैं कि काबा ही बदल कर काशी हो जाती है और राम ही रहीम हो जाते हैं। यह वैसे ही होता है जैसे आटे को पीसने से मैदा बन जाता है, जबकि दोनों गेहूं के ही रूप हैं। इसलिए चाहे आप काशी जाएं या काबा जाएं, राम की पूजा करें या अल्लाह की इबादत करें, हर हालत में आप भगवान के ही करीब जाएंगे। तो बच्चों, इस प्रकार से इन साखियों का अर्थ आपने देखा। आगे सिर्फ ऊंची जाति का आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर ऊंचे कुल का जन्मिया जे करनी ऊंच न होए, सुवरन कलश सुरा भरा साधु निंदा सोए। तो इसका अर्थ होगा कि सिर्फ ऊंची जाति या ऊंचे कुल में जन्म लेने से कुछ नहीं होता, आपके कर्म अधिक मायने रखते हैं। आपके कर्मों से ही आपकी पहचान बनती है। यह वैसे ही है जैसे यदि सोने के बर्तन में मदिरा यानी कि शराब रखी जाए तो इससे सोने के गुण फीके पड़ जाते हैं। तो इस प्रकार से आपने देखा यहाँ पर साखियों का अर्थ। आइए अब जान लेते हैं यहाँ पर कबीर के शब्द पदों का अर्थ। मोको कहाँ ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास में, ना मैं देवल ना मैं मस्जिद ना काबे कैलाश में, ना तो कोने क्रियाक्रम में नहीं योग बैराग में, खोजी होए तो तुरते मिल हों पल भर की तलाश में, कहे कबीर सुनो भाई साधो सब श्वासों की श्वास में। तो इसका अर्थ होगा बच्चों यहाँ पर लोग भगवान की तलाश में मंदिर, मस्जिद, मजार और तीर्थ स्थानों पर बेकार भटकते हैं। पूजा पाठ या तंत्र मंत्र सिर्फ आडंबर है।
इससे ईश्वर नहीं मिलते हैं। भगवान तो हर व्यक्ति की हर सांस में बसते हैं। ज़रूरत है उन्हें सही ढंग से खोजने की। जो सही तरीके से ध्यान लगाकर ईश्वर को खोजता है उसे वे तुरंत मिल जाते हैं। इस प्रकार से आइए आगे जानते हैं दूसरे शब्द पद का अर्थ और पढ़ लेते हैं पहले दूसरा शब्द। संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे, भ्रम की टाटी सबे उड़ानी, माया रहे न बांधी। हित चित्त की द्वे थूनी गिरानी, मोह बलिंडा टूटा, तृष्णा छानी परी घर ऊपरी कुबदी का भांडा फूटा। जोग जुगति करी संतों बांधी, निर्चू चुवे न पानी, कूड़ कबड़ कपट काया का निकसया, हर की गति जब जानी। आंधी पीछे जो जल बूढ़ा, प्रेम हर हरिजन बीना, कहे कबीर भान की प्रगटे, उदित भया तब खीना। यहाँ पर कबीरदास जी कहते हैं, इस शब्द में कबीर ने ज्ञान की आंधी से होने वाले बदलावों के बारे में बताया है। कवि का कहना है कि जब ज्ञान की आंधी आती है तो भ्रम की दीवार टूट जाती है और मोह माया के बंधन खुल जाते हैं। ज्ञान के प्रभाव से आत्मचित्त के खंभे गिर जाते हैं और मोह की सैतीर टूट जाती है। हमारे ऊपर से तृष्णा की छत हट जाती है और सभी भांडे फूट जाते हैं। मतलब हमारे ऊपर पड़े आडंबरों के पर्दे हट जाते हैं। जब हमें ईश्वर का ज्ञान मिलता है तो मन का सारा मैल निकल जाता है। आंधी के बाद जो बारिश होती है उसके हर बूंद में हरि का प्रेम समाया होता है। जैसे सूर्य के निकलने ही निकलते ही अंधेरा भाग जाता है, उसी तरह ज्ञान के आने से सारी दुविधा मिट जाती है। तो बच्चों, इस प्रकार से आपने देखा यहाँ पर कबीर की sakhiyan और शब्द का अर्थ हमने आपको बताया और उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ भी आया होगा। आप चाहें तो दोबारा से सुन सकते हैं और इसे समझ सकते हैं। इसके बाद आइए जान लेते हैं पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर, क्योंकि आपको कठिन शब्दों के अर्थ तो आपकी पुस्तक में वहीं पर मिल जाएंगे। तो हम सीधे चलते हैं और पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर जान लेते हैं। तो बच्चों, आप ध्यान दें, यहाँ पर आप पढ़ रहे हैं क्लास नाइन्थ हिंदी क्षितिज के अंतर्गत पाठ नंबर नौ kabir ki sakhiyan aur shabd। यहाँ पर हम जान लेते हैं पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। तो यहाँ पर सबसे पहले पहला प्रश्न आपकी पुस्तक में आप ध्यान दें, मान सरोवर से कवि का क्या अभिप्राय है। आप ध्यान दें, यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर प्रश्न होगा आपका पहला, मान सरोवर से कवि का क्या अभिप्राय है। तो उत्तर होगा आपका, मान सरोवर से कवि का अभिप्राय है मन रूपी पवित्र सरोवर जिसमें स्वच्छ विचारधारा रूपी जल भरा है तथा हंस रूपी जीवात्मा प्रभु भक्ति में लीन होकर मुक्ति रूपी मुक्ताफल चुगती है। अर्थात आत्मा इस सांसारिक माया मोह के चक्कर में न पड़कर ईश्वर की शरण में जाना चाहती है। इसके बाद दूसरा प्रश्न आपके लिए, कवि ने सच्चे प्रेमी की क्या कसौटी बताई है? आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, कवि ने सच्चे प्रेमी की क्या कसौटी बताई है? तो आपका उत्तर होगा, कवि ने सच्चे प्रेमी की कसौटी बताते हुए यह बताया है कि सच्चे प्रेमी अर्थात ईश्वर को प्राप्त करने के लिए आवश्यक है कि उसको इधर उधर न ढूंढकर अपने भीतर हृदय में ढूंढना चाहिए। उस ईश्वर को पाते ही सारे विकार दूर हो जाते हैं, मन प्रसन्न हो जाता है। इसके बाद आइए जान लेते हैं तीसरा प्रश्न और उसका उत्तर। तो आप ध्यान दें यहाँ पर, तीसरे दोहे में कवि ने किस प्रकार के ज्ञान को महत्व दिया है? आपका उत्तर होगा, तीसरे दोहे में कवि ने अनुभव से प्राप्त ज्ञान को महत्व दिया है जो सहज साधना से प्राप्त होता है। आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, तीसरे दोहे में कवि ने अनुभव से प्राप्त ज्ञान को महत्व दिया है जो सहज साधना से प्राप्त होता है। कबीर ने इस प्रकार के ज्ञान को हस्ती के समान बताया है। हस्ती का मतलब समझ रहे हैं ना आप, हाथी के समान बताया है। इसे पाने के बाद उसका साक्षात्कार ईश्वर से सहज हो जाता है। इसके बाद आइए जान लेते हैं चौथा प्रश्न है आपका, इस संसार में सच्चा संत कौन कहलाता है? तो उत्तर होगा आपका, कबीर के अनुसार सच्चा संत वही कहलाता है जो सांप्रदायिक भेदभाव, सांसारिक मोह माया से दूर सभी स्थिति में समभाव यानी सुख दुख, लाभ हानि, ऊंच नीच, अच्छा बुरा से रहते हुए निश्चल भाव से प्रभु भक्ति में लीन रहता है, वही जो है सच्चा संत कहलाता है। इसके बाद पांचवा प्रश्न है आपका, अंतिम दो दोहों के माध्यम से कबीर ने किस तरह की संकीर्णता की ओर संकेत किया है? तो आपका उत्तर होगा, अंतिम दो दोहों में दो तरह की संकीर्णता की ओर संकेत किया गया है। नंबर एक, अपने धर्म को श्रेष्ठ सिद्ध करना और दूसरे के धर्म की निंदा करना। नंबर दो, ऊंचे कुल में जन्म लेने से स्वयं को श्रेष्ठ समझना। मनुष्य केवल ऊंचे कुल में जन्म लेने से बड़ा नहीं होता, बल्कि वह अपने अच्छे कर्मों से बड़ा बनता है। इस प्रकार से आप उत्तर लिखेंगे। इसके बाद छठा प्रश्न आपके लिए, किसी भी व्यक्ति की पहचान उसके कुल से होती है या कर्मों से, तर्क सहित उत्तर दीजिए। तो आपका उत्तर होगा, राम, कृष्ण, बुद्ध, महावीर आदि महापुरुष केवल ऊंचे कुल में जन्म लेने के कारण महान नहीं बने, बल्कि वे महान बने तो अपने उच्च कर्मों से। इसके विपरीत कबीर, सूर, तुलसी बहुत ही सामान्य घरों में पैदा हुए, परंतु संसार भर में अपने सत्कर्मों के कारण प्रसिद्ध हुए। अतः हम कह सकते हैं कि व्यक्ति की पहचान उसके कर्मों से होती है, कुल से नहीं।
इसके बाद बच्चों आप ध्यान दें, सातवां प्रश्न आपके लिए, काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। हस्ती चढ़िए ज्ञान को सहज दुलीजा डारी, स्वान रूप संसार है भूकन दे झक मारी। तो उत्तर होगा आपका भाव सौंदर्य। देखें सबसे पहले यहाँ पर कवि ने ज्ञान के महत्व को प्रतिपादित करते हुए बताया है कि ज्ञान की प्राप्ति के लिए दृढ़ता और सहजता, सहज साधना आवश्यक है। संसार रूपी कुत्ते अर्थात आलोचना करने वाले भौंक भौंक कर शांत हो जाते हैं। और इसके बाद आइए जानते हैं शिल्प सौंदर्य। तो शिल्प सौंदर्य के अंतर्गत रचना में भक्ति रस की प्रधानता है, सदुकड़ी भाषा, दोहा छंद का प्रयोग किया गया है और हस्ती, स्वान, ज्ञान आदि तत्सम शब्दों और रूपक अलंकार का यहाँ पर प्रयोग हुआ है। इसके बाद आइए जानते हैं नौवां प्रश्न, मनुष्य ईश्वर को कहाँ कहाँ ढूंढता फिरता है? तो आपका उत्तर होगा, मनुष्य ईश्वर को मंदिर, मस्जिद, देवालय, काबा, काशी, कैलाश जैसे पवित्र तीर्थ स्थानों और योग, वैराग्य, यज्ञ, पूजा पाठ तथा विभिन्न प्रकार के धार्मिक क्रियाकलापों में खोजता फिरता है। इसके बाद नौवां प्रश्न आपके लिए, कबीर ने ईश्वर प्राप्ति के लिए किन प्रचलित विश्वासों का खंडन किया है? तो आपका उत्तर होगा, कबीर ने ईश्वर प्राप्ति के लिए प्रचलित विश्वास जैसे मंदिर, मस्जिद में जाकर पूजा अर्चना करना या नमाज पढ़ना अथवा योग, वैराग्य जैसी क्रियाएं करना, पवित्र तीर्थ स्थानों की यात्रा करना, आडंबर युक्त भक्ति करके ईश्वर प्राप्ति की इच्छा करना, इन सभी प्रचलित मान्यताओं का खंडन किया है। उसके बाद बच्चों ध्यान दें आप, दसवां प्रश्न है यहाँ पर, कबीर ने ईश्वर को सब श्वासों की श्वास में क्यों कहा है? तो उत्तर होगा इसका, सभी जीवों की रचना ईश्वर के द्वारा की गई है, अतः ईश्वर का वास हर प्राणी की हर सांस में है, अर्थात संसार ईश्वर संसार के कण कण में समाया है, इसलिए ईश्वर कबीर ने ईश्वर को सब श्वासों की श्वास में कहा है। इसके बाद ग्यारहवां प्रश्न है आपके लिए कि कबीर ने ज्ञान के आगमन की तुलना सामान्य हवा से न कर आंधी से क्यों की है? तो आपका उत्तर होगा, सामान्य हवा में वातावरण को प्रभावित करने की क्षमता नहीं होती, जबकि आंधी में व्यापक परिवर्तन की क्षमता होती है। इसी प्रकार ज्ञान रूपी आंधी के आने से मनुष्य के मन पर बड़ा मन पर पड़ा हुआ अज्ञान मोह माया रूपी पर्दा हट जाता है, छल कपट रूपी कूड़ा नष्ट हो जाता है। तत्पश्चात मनुष्य का मन निर्मल होकर प्रभु भक्ति रूपी वर्षा में भीग जाता है। इसके बाद बारहवां प्रश्न आपके लिए, ज्ञान की आंधी का भक्त के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो आपका उत्तर होगा, ज्ञान की आंधी का मनुष्य के जीवन पर यह प्रभाव पड़ता है कि उसकी सारी शंकाओं और अज्ञानता का नाश हो जाता है, वह माया मोह के सांसारिक बंधनों से मुक्त हो जाता है, मन पवित्र और निश्चल होकर प्रभु भक्ति में तल्लीन हो जाता है। इस प्रकार से आप बारहवें प्रश्न का उत्तर लिखेंगे।
इसके बाद बच्चों आइए देख लेते हैं यहाँ पर जो तेरहवां प्रश्न है आपका, तेरहवें प्रश्न में पूछा गया है यहाँ पर भाव स्पष्ट कीजिए। आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या लिखा है, हित चित्त की द्वे थूनी गिरानी मोह बलिंडा टूटा। उत्तर क्या होगा आपका, इसका जो है भाव स्पष्ट आप करेंगे तो भाव होगा आपका, यहाँ ज्ञान रूपी आंधी के कारण मनुष्य के मन में स्थित स्वार्थ रूपी दोनों खंभे टूट गए तथा मोह रूपी बल्ली, जो बल्लियाँ होती हैं ना, मोह रूपी बल्ली गिर गई। इससे कामना रूपी छप्पर नीचे गिर गया। उसके मन की सारी बुराइयाँ और अज्ञान नष्ट हो गया, उसका मन साफ हो गया। इसके बाद दूसरा देखें यहाँ पर, इनका भी, इसका भी आपने जो है भाव स्पष्ट करना है। आंधी पीछे जो जल बूढ़ा बूठा प्रेम हरि जन वीना। उत्तर होगा आपका, सामान्य रूप से आंधी आने के बाद जब बारिश हो जाती है तो धूल आदि विकार शांत हो जाते हैं और मन प्रसन्न हो जाता है। इसी प्रकार ज्ञान रूपी आंधी आने के बाद अज्ञान दूर हो जाता है और मन प्रभु भक्ति में रम जाता है। ज्ञान की आंधी के बाद जो भक्ति रूपी जल बरसता है उस जल से मन भीग उठता है, उसमें सरोवर सराबोर हो जाता है, अर्थात ज्ञान की प्राप्ति के बाद मन शुद्ध हो जाता है। इसके बाद बात करते हैं बच्चों यहाँ पर रचना और अभिव्यक्ति की। तो आप ध्यान दें, रचना और अभिव्यक्ति के अंतर्गत संकलित साखियों और पदों के आधार पर कबीर के धार्मिक और सांप्रदायिक सद्भाव संबंधी विचारों पर प्रकाश डालिए। तो आप क्या लिखेंगे कबीर के बारे में? कबीर ने अपने विचारों द्वारा जनमानस की आंखों पर धर्म और संप्रदाय के नाम पर पड़े पर्दे को खोलने का प्रयास किया। आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कबीर ने अपने विचारों द्वारा जनमानस की आंखों पर धर्म और संप्रदाय के नाम पर पड़े पर्दे को खोलने का प्रयास किया। कबीर ने हिंदू और मुसलमान की पूजा पद्धति के कारण उत्पन्न सांप्रदायिकता को लक्ष्य बनाते हुए राम और रहीम को एक मानकर मनुष्य की सच्ची भक्ति के लिए प्रेरित किया है। कबीर ने हर एक मनुष्य को किसी एक मत, संप्रदाय, धर्म आदि के फेर में न पड़ने की सलाह दी है। ये सारी चीज़ें मनुष्य को राह से भटकाने और बंटवारे की ओर ले जाती हैं। अतः कबीर के अनुसार हमें इन सब चक्करों में नहीं पड़ना चाहिए। मनुष्य को चाहिए कि वह निष्काम और निश्चल भाव से प्रभु की आराधना करे। इस प्रकार से कबीर के विचार आपने यहाँ पर देखे। बात करते हैं भाषा अध्ययन की बात। तो यहाँ पर निम्नलिखित शब्दों के तत्सम रूप लिखिए। आप देख रहे हैं ना यहाँ पर पका पकी, अनत, जोग, जुगति, बैराग और निरपक। तो उत्तर होगा आपका, यहाँ पर आप देख सकते हैं तद्भव और तत्सम शब्द। यहाँ पर देख रहे हैं ना आप तत्सम और तद्भव। पखा पकी यहाँ पर होगा पक्ष विपक्ष, अनंत का अनंत, जोग योग, जुगति युक्ति, वैराग वैराग्य, निरपक्ष निरपेक्ष या निष्पक्ष। तो आपने इस प्रकार से देखे यहाँ पर सभी प्रश्नों के उत्तर हमने आपको बताए। उम्मीद है कि आपको ये प्रश्नों के उत्तर समझ आए होंगे और आप इन्हें अच्छे से याद भी करेंगे।
तो बच्चों, आज का हमारा पाठ था यहाँ पर kabir ki sakhiyan aur shabd, जिसका पहले हमने आपको kabir ki sakhiyan aur shabd यहाँ पर पढ़ के बताई, उसका भावार्थ बताया और अंत में पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी। तो बच्चों, इसी प्रकार से आप प्रत्येक पाठ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रत्येक पाठ से संबंधित भावार्थ और प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए लगातार इसी प्रकार अगली वीडियो देखते रहें। आज के लिए इतना काफ़ी है। आपका दिन शुभ हो।